आती आते जाते जाते कोई कोई जाके जाके तके तके हारे हारे दोड़े दोड़े सारे सारे पिछे पिछे आगे आगे गिरे पड़े भागे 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 नील की तलाश तू छुपी है कहाँ, मैं तलबता यहाँ तेरे बिनखी का थीका है दिल का जहाँ छुपी है कहाँ, मैं तलबता यहाँ अफनी का एहसास कब होगा मिले और करो जतन मुस्कान हाउस में आज अवनी की लगाई जा रही है क्लास कहा जा रहा है नील के पास वापस जाने को लेकिन अवनी अभी नील का सामना नहीं करना चाहती लेकिन किस्मत का करेक्शन तो देखिए एन मौके पर नील बाबू भी यहाँ आठपकते हैं जैसे ही नील के आने के आहट सुनी अवनी के कान खड़े हो गए और एक बार फिर शुरू हो गया छुपने छुपाने का खेल नील को यह एहसास है कि अवनी यहीं कहीं है और शायद यहीं एहसास नील को बार बार मुस्कान हाउस ले आता है नील को देखकर सुनहरी और तारा सुतारा ने मिलकर नील को बहकाने की कोशश की ताकि नील की नजरे अवनी पर ना पढ़ जाए और लगता है अपनी भी खूब मज़े ले रही है नील के सा आँख में चॉली का ये खेल खेल कर अब पाता रही कि अपनी और कितने दिन अपने आपको नील की नजरों से छुपा कर रख पाएंगी क्योंकि नील बाबू इतनी आसानी से नहीं मानने वाले वो तो जान दी का दीदारे हुसन करके ही मानेंगे अब देखिये ना कैसे केके के साथ प्लानिंग करके अपने प्रडक्शन वाय को बेज़ दिया है अबनी के मुस्कान हाउस में मूवी शूट करने के लिए लेकिन जैसे ही अबनी को ये पता चला किस घर में केके के साथ साथ नील भी आएंगे तो अबनी ने फॉरन ही उस प्रडक्शन मेनेजर को चेक वापस कर दिया और उल्टे पाउं वापस जाने को कह दिया तो वही नील बाबू अबनी उर्फ जानदी को देखने के लिए परिशान हो रहे हैं और ज़रा देखिए कैसे आज मोगली ने नील बाबू को अपनी से मिलने से रोग दिया ये कहकर कि जानदी को चिकन पॉक्स हुए हैं लेकिन नील बाबू भी कम तिकडमी नहीं है किचन में घुश कर काढ़ा मनाने लगे ये कहकर किस काढ़े से ठीक हो जाएंगी जानदी अब देखते हैं कब होता है मिलन नील और अपनी का क्योंकि नील का ये एहसास बहुत जल्द ले आएगा दो बिछडे आशिकों को पास तब तक करिए थोड़ा सा इंतजार बिन तेरे कोई आस भी ना रही इतने दर से के प्यास भी ना रही लड़ खड़ा है कडम चले आए तू ना आया तो हम चले आए चले आए वास सवास को मैं पहली भी सुन चुका हूँ मुंबई से आकिब खान के साथ आज तक ब्यूरू बढ़ा है करते हैं अचले आए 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 झाल झाल झाल